अस्सलाम वालेकुम students, welcome to Emaan Learning. Students, आज का जो टॉपिक है वो है red algae के बारे में। red algae को rhodophyta भी बोलते हैं। इसको rhodophyta इसलिए बोलते हैं क्योंकि rhodophyta एक एंशिएंट ग्रीक वर्ड है जिसके मीनिंग है रेड रोज़ के। ओके, सो ये red color देता है। red color ये क्यों प्रोवाइड करता है? क्योंकि इसके पास एक पिगमेंट होता है जो कि phycobiliprotein है। ओके, phycobiliprotein क्या है? एक एसेसरी पिगमेंट है जो red color प्रोवाइड करता है इस algae को, इसी वजह से इसका नाम red algae है, rhodophyta है। ओके, सो ये तो था इसका नेम से। और नेक्स्ट हम देखते हैं कि ये algae जो है इसकी प्लांट बॉडी कैसी होती है। प्लांट बॉडी की अगर हम बात करें तो ये मल्टी सेलुलर है, मीन्स के बहुत सारे सेल से मिलके बनी होती है। अब जो मल्टी सेलुलर, अ, प्लांट बॉडी होती है वो फिलामेंटस होती है। ओके, और next filamentous are delicate and leathery. जो फिलामेंटस की अपीयरेंस है वो लेदरी होती है और डेलिकेट अपीयरेंस जो है वो होती है। अगर हम बात करें इसकी, अ, मज़ीद बॉडी फॉर्म की तो ये फ्लैटन शीट की तरह भी होती है, जैसे कि few red algae are flattened sheet of cell. इस तरह से इसके श-, अ, सेल होते हैं जैसे कि एक फ्लैट शीट होती है, ठीक है, इस तरह से। तो इस तरह से इसके सेल जो है वो होते हैं, बहुत सारे सेल्स पे ये मुश्तमिल होती है और इसको हम फ्लैटन शीट लाइक भी बोलते हैं। Okay, and basal hold fast. अब जैसे brown algae में हमने देखा था कि इसका एक बेसल होल्ड फास्ट होता, होल्ड फास्ट होता है जो इसको होल्ड करके रखता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल इस तरह से इसकी स्टेम लाइक अपीयरेंस भी आपको पता है होती है। इस तरह से एक इसका बेसल होल्ड फास्ट होता है जो क्या करता है इस algae को अ, किसी भी सरफेस के साथ, किसी भी सब्सटेंस के साथ इसको अटैच करके रखता है। लाइक ये कोई सरफेस है, कोई रॉक है, चट्टान है, तो ये होल्ड फास्ट क्या करता है, इसको अटैच कर देता है इस सरफेस के साथ, जिससे क्या होता है कि अटैचमेंट बनाए रखती है और बाकी इसका जो, अ, पार्ट होता है फ्री मूव करता है। ओके, अब ये algae जो है अगर हम बात करें कि पाई कहाँ भी जाती है, लोकेशन की अगर हम बात करें तो इसकी जो हैबिटेट है, इसका हैबिटेट क्या होता है कि ये deep sea water में होती है, तो ज-, पानी जितना गहरा होगा वहाँ तक भी ये पेनिट्रेट कर जाती है। और ऑब्वियसली brown algae भी ऐसी ही थी, वो भी deep sea water में भी हमें नज़र आती थी। सो, यहाँ पे क्या होता है कि इतना डीप ग्रो कैसे करती है, इसके पास जो फाइकोबिलियंस, अ, जो, अ, होते हैं, फाइकोएरिथ्रिन पिगमेंट्स होते हैं, ज़ैंथोफिल्स जो इसके पास, अ, पिगमेंट्स होते हैं, वो क्या करते हैं, लाइट को कैप्चर करते हैं डीप सी में भी। ओके, डीप सी में आपको पता है कि जो सूरज की रोशनी है वो नहीं जाती, जितना पानी गहरा होता जाता है सूरज की रोशनी उतनी ज़्यादा पेनिट्रेट नहीं करती। तो इसके बाद सिर्फ इसके एसेसरी पिगमेंट्स की वजह से रोशनी जो है वहाँ तक ये, अ, उसको एब्जॉर्ब करती है और वहाँ पे फोटोसिंथेसिस जो है वो कर-, फोटोसिंथेसिस का प्रो-, प्रोसेस जो है वो होता है। ओके, सो इस वजह से ये deep sea water में भी, अ, स्टे करती है। एंड, uh, नेक्स्ट हम बात करते हैं coral reef के। ये जो algae है ये क्या बनाती है, coral reef भी बनाती है। अब coral reef क्या होती है कि इसके red algae incorporate calcium carbonate. Red algae की जो सेल वॉल होती है स्टूडेंट्स उसमें कैल्शियम कार्बोनेट इनकॉर्पोरेट होता है। अब कैल्शियम कार्बोनेट क्या होता है, एक मटेरियल होता है जैसे कोई चट्टान की तरह, जब ये काफ़ी ज़्यादा जमा हो जाता है तो बिल्कुल एक चट्टान की तरह अपीयरेंस देता है, और जितनी ज़्यादा red algae वहाँ पे जमा होती रहेगी, अभी फॉर एग्जांपल समझिए ये होल्ड फास्ट है, अभी एक समुंदर के अंदर है, यहाँ पे red algae होगी, red algae को खाने के लिए क्योंकि आपको पता है ये फोटोसिंथेसिस करती है और ये प्रोड्यूसर्स है, इसको खाने के लिए कोई एनिमल्स आएंगे। ओके, अब वो एनिमल क्या होगा, अगर एनिमल की डेथ होती है तो वो यहीं पे पड़े रह जाएंगे, और ये red algae की भी अगर डेथ होती है तो जो इसका डिके मैटर है वो यहीं पे इसी बेस पे स्टे करेगा, और आहिस्ता आहिस्ता ये इसका जो साइज़ है वो बढ़ता जाएगा और ये आहिस्ता आहिस्ता समुद्र के अंदर ग्रो करते जाएंगे। ओके, तो इस तरह ये क्या बनाती है, coral reef बनाती है एनिमल्स के साथ मिलकर। ये अकेली नहीं होती, वहाँ पे जो एनिमल्स होते हैं उनकी भी अगर डेथ होती है वहीं पर वो इकट्ठे होते रहते हैं, ढेर सा बनता रहता है वहाँ पे। Okay, their cell wall from the oceans and take part in the building coral reefs along with the coral animals. और जो एनिमल इसके साथ रहते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, कोरल एनिमल। होप्स आप लोगों ने अंडरस्टैंड किया होगा। नेक्स्ट इसके कुछ फीचर्स देखते हैं हम कि इनकी रिप्रोडक्शन जो है वो कैसे होती है। रिप्रोडक्शन आप सबको पता है क्या होता है, ability to reproduce their offspring, okay, and their number. इसके पास दोनों तरह की रिप्रोडक्शन पाई जाती है, जैसे asexual and sexual reproduction. Sexual की अगर बात करें उसमें वही जो है male and female parent body होगी और वो आपस में उनके जो गमीट्स हैं वो आपस में फ्यूज़ करेंगे, फर्टिलाइजेशन होगी और then जो है वो algae ग्रो करती करती जाएगी। ओके, सो अगर asexual की बात करें तो asexual में क्या होता है, गैमीट फ्यूजन नहीं होती, सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है, जिसमें दो तरह की जो रिप्रोडक्शन है वो देखी गई है, vegetative reproduction and fragmentation reproduction. Okay, vegetative की अगर बात हम करें तो वेजिटेटिव में क्या होता है कि algae होती है वो क्या करती है, उसका कोई भी वेजिटेटिव, उसका कोई भी बॉडी पार्ट ये एबिलिटी रखता है कि वो न्यू algae ग्रो कर बना सके। ओके, एंड then fragmentation में क्या होता है कि इसके पीसेस कटते हैं और कटने के बाद हर पीस जो है वो न्यू red algae या rhodophyta बना लेता है। होप सो समझ आ गई होगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं agar फॉर्मेशन की। ये इसका बेनिफिशियल जो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है इसकी, जिसमें क्या होता है कि mucilaginous material in the wall of some red algae is a source of agar. ये agar प्रोवाइड करता है। Agar क्या होती है, agar की बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है इकोनॉमिकली, मेडिसिनली बहुत ज़्यादा इसके बेनिफिशियल है। Use in making vitamin capsule and drugs. Okay, and then क्या होता है, बेस कॉस्मेटिक्स, यानी कि कॉस्मेटिक्स की बेस होती है उसको बनाया जाता है इस agar की मदद से। Okay, then dental impressions, dental में जितने भी इंप्रेशंस यूज़ किए जाते हैं वो भी red algae से भी लिए जा सकते हैं। Okay, and culture medium for bacteria, bacteria को ग्रोथ करने के लिए जो कल्चर मीडियम यूज़ होता है वो भी rhodophyta भी यूज़ होता है उसमें, जिसमें क्या होता है कि हम लेबोरेटरी के अंदर बैक्टीरिया को ग्रो करवाते हैं और बैक्टीरिया को जो खुराक प्रोवाइड की जाती है, बैक्टीरिया को जो फूड प्रोवाइड की जाती है वो red algae के थ्रू की जाती है, मतलब उसको खाते हैं और वो वहाँ पे सर्वाइव करते हैं। इस तरह ये मीडियम प्रोवाइड करता है बैक्टीरिया को वहाँ पे ग्रो करने के लिए, वो फास्ट ग्रो करता है। और एग्जाम्पल्स में इसके आ जाते हैं पोलीसाइफोनिया है एंड कॉन्ड्रस जो है वो इसकी एग्जाम्पल है एटसेट्रा। तो यहाँ पे था ये आज का सिंपल सा टॉपिक। होप सो आप लोगों ने अंडरस्टैंड किया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।